हेलो दोस्तों, इस वीडियो में आप लोगों के लिए लाया हूँ 3 बेस्ट Redmi के smartphones under 20,000 with pros and cons, जिससे आप लोगों को आसानी हो जाएंगी कि आप कौन सा फ़ोन ख़रीदें। तो चलिए वीडियो को बिना कोई देरी स्टार्ट करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिए। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस लिस्ट का पहला स्मार्टफोन है Redmi का Redmi Note 11T, जिसमें आपको 6.6 इंच की IPS LCD display मिलती है विथ 90 Hz refresh rate और इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी मिलेगा और IP53 की रेटिंग भी मिलेगी, जो कि स्प्लैश एंड डस्ट रेसिस्टेंट है। और आपको पीछे की तरफ प्लास्टिक बैग मिलेगा। और इसके वेट की बात करें तो यह आपको लगभग 195 ग्राम्स का मिलेगा, जो कि हेवी है। अब आते हैं इसके प्रोसेसर की तरफ। इसमें आपको MediaTek का Dimensity 810 processor मिलेगा, जो कि 6 nm based है और ये 5G processor है। इससे आप अच्छी खासी गेमिंग भी कर सकते हैं। और इसके मेमोरी टाइप की बात करेंगे तो इसमें आपको LPDDR4X RAM type मिलेगा और UFS 2.2 का स्टोरेज टाइप मिलता है। अब बात करते हैं इसके कैमरे की। इसमें आपको ड्यूल कैमरा सेटअप मिलता है, जो कि 50 और 8 मेगापिक्सल का कैमरा है और आप मेन कैमरे से वीडियो को 1080p 30 और 60 fps तक शूट कर सकते हैं। और इसकी सेल्फी की बात करेंगे तो इसमें आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, जिससे आप 1080p 30 fps तक वीडियो को शूट कर सकते हैं। और इसके साउंड की बात करेंगे तो इसमें आपको ऊपर और नीचे की तरफ में स्टीरियो स्पीकर्स मिलेंगे और इसमें आपको 3.5 mm ऑडियो जैक भी मिलेगा। इसमें आपको Android 11 मिलेगा और MIUI 12.5 का। और बैटरी की बात करेंगे तो इसमें आपको 5000 mAh की बड़ी सी बैटरी मिलेगी, जिसके साथ आपको 33 वाट का फास्ट चार्जर मिलेगा। और ज़्यादा फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें आपको साइड में फिंगरप्रिंट स्कैनर मिलेगा और आपको फेस लॉक भी मिलेगा और इसमें आपको ड्यूल वाईफाई, ब्लूटूथ 5.1 जैसे फीचर्स भी मिलेंगे। अब बात करते हैं इस फोन के प्रोस और कॉन्स की। तो पहले प्रोस की शुरुआत करते हैं। इसमें आपको अच्छा सा प्रोसेसर मिलेगा और इसमें आपको रिफ्रेश रेट मिलता है और ये 5G phone है। ये है तीन इसके प्रोस। और ये कॉन्स की बात करेंगे तो ये थोड़ा सा हेवी वेट है और इसमें वीडियो शूट करने के लिए मेन कैमरे से 4K का सपोर्ट होना चाहिए था और ये IPS display के साथ आता है, कम से कम AMOLED display होना चाहिए था। अब आते हैं अगले फ़ोन की तरफ, जो कि Redmi Note 10s। में आपको 6.43 इंच की AMOLED display मिलती है, जिसकी पीक ब्राइटनेस आपको आउटडोर्स में 1100 निट की मिलती है, जो कि बहुत ही अच्छी बात है। और इसमें आपको गोरिल्ला ग्लास 3 का प्रोटेक्शन भी मिलता है और ये भी IP53 rating certified है। और इसके वेट की बात करेंगे तो ये 178 ग्राम्स का है, जो कि बहुत अच्छी बात है। अब इसके सॉफ्टवेयर की तरफ आते हैं तो इसमें आपको Android 11 मिलता है और MIUI 12.5 के साथ आता है ये।
अब बात करते हैं इसके प्रोसेसर की, जो कि है MediaTek का Helio G95 processor, जो कि 12 nm base है और इससे आप गेमिंग भी अच्छी खासी कर सकते हैं। और इसके मेमोरी टाइप की बात करें तो इसमें भी आपको LPDDR4X RAM और UFS 2.2 का स्टोरेज मिलता है और इसमें आपको डेडिकेटेड मेमोरी कार्ड स्लॉट भी मिलता है। अब बात करते हैं इसके कैमरे की। इसमें आपको क्वाड कैमरा सेटअप मिलता है जो कि 65+8 और 2+2 का कॉम्बिनेशन है। इसमें आपको LED flash भी मिलता है पीछे की तरफ और मेन कैमरे में आप 4K 30 FPS तक वीडियो को शूट कर सकते हैं, जो कि अच्छी बात है। और सेल्फी में आपको 13 मेगापिक्सल की सेल्फी मिलती है, जिससे आप 1080p 30 FPS तक वीडियो को रिकॉर्ड कर सकते हैं। अब इसके साउंड सिस्टम की बात करते हैं तो इसमें आपको ऊपर और नीचे की तरफ में स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं। इसमें आपको 3.5 mm का ऑडियो जैक भी मिलता है। अब इसके बैटरी की बात करते हैं तो इसमें आपको बड़ी सी 5000 mAh की बैटरी के साथ आपको 33 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। अदर फीचर्स की बात करते हैं, इसमें आपको साइड में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर और फेस अनलॉक का ऑप्शन मिलता है। फोन में आपको डुअल बैंड वाईफाई और ब्लूटूथ 5.0 का वर्जन में मिलता है। अब बात करते हैं इसके प्रोस और कॉन्स की। चलिए प्रोस से शुरुआत करते हैं। ये फोन आपको अच्छा लाइट वेट मिलता है जो कि अराउंड 178 ग्राम्स का है और इस फोन में आपको पीछे के कैमरे से 4K 30 FPS video shoot करने का ऑप्शन भी मिलता है। अब बात करते हैं इसके कॉन्स की, जो कि ये फ़ोन आपको पीछे की तरफ प्लास्टिक बैग मिलता है और इस फ़ोन में आपको रिफ्रेश रेट नहीं मिलता है और ये फ़ोन का जो प्रोसेसर है 4G processor है। अब बात करते हैं इस लिस्ट के आखिरी स्मार्टफोन की, जो कि है Redmi Note 11 Pro Plus 5G। में आपको 6.6 इंच की सुपर AMOLED display मिलती है, उसके साथ आपको 120 हर्ट्ज का रिफ्रेश रेट भी मिलता है और इसमें आपको 1200 निट्स की पीक ब्राइटनेस मिलती है। और प्रोटेक्शन में आपको फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन दिया हुआ है और ये फ़ोन IP53 ratings का सर्टिफाइड भी है। इसमें आपको फ्रंट और बैक में ग्लास मिलता है। और इसके वेट की बात करेंगे तो ये आपको थोड़ा सा हेवी मिलता है जो कि अराउंड 202 ग्राम्स का है। अब बात करते हैं इसके सॉफ्टवेयर की। इसमें आपको एंड्रॉयड 11 मिलता है और इसमें आपको लेटेस्ट MIUI 13 भी मिलता है। इस फोन में आपको स्नैपड्रैगन 695 का प्रोसेसर मिलता है जो कि 6 nm based है और ये एक 5G processor है। आप इससे अच्छी खासी गेमिंग कर सकते हैं। इसकी मेमोरी टाइप की बात करेंगे तो इसमें आपको LPDDR4X की रैम मिलती है और UFS 2.2 का स्टोरेज टाइप भी मिलता है। अब बात करते हैं इसके कैमरे की तरफ। इसमें आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा मिलता है प्लस 8 मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड और 2 मेगापिक्सल का मैक्रो और इसके साथ आपको LED flash भी मिलता है। इसकी सेल्फी की बात करेंगे तो इसमें आपको 16 मेगापिक्सल की सेल्फी भी मिलती है। आप इसके मेन कैमरे से 1080p 30 FPS तक वीडियो को शूट कर सकते हैं और इसकी सेल्फी से भी आप 1080p 30 FPS तक वीडियोस को शूट कर सकते हैं।
अब आते हैं इसके स्पीकर्स की तरफ। इसमें भी आपको स्टीरियो स्पीकर्स मिलते हैं और 3.5 mm ऑडियो जैक का सपोर्ट भी मिलता है। और इसके बैटरी की बात करेंगे तो इसमें आपको 5000 mAh की बड़ी सी बैटरी और 67 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। और इस फ़ोन के अदर फीचर्स की बात करेंगे तो इसमें भी आपको साइड में साइड माउंटेड फिंगरप्रिंट स्कैनर दिया हुआ है और फेस अनलॉक भी है। और इसमें भी आपको डुअल बैंड वाईफाई ब्लूटूथ 5.0 का वर्जन भी मिलता है। अब बात करते हैं इस फ़ोन के प्रोस एंड कॉन्स की। चलिए इसके प्रो से शुरुआत करते हैं। इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलता है और इसका डिज़ाइन भी बहुत ही स्टाइलिश है। और इसमें आपको 120 हर्ट्ज़ रिफ्रेश रेट मिलता है। और इसमें आपको फ्रंट में गोरिल्ला ग्लास 5 का प्रोटेक्शन मिलता है। और ये इसका बैक में आपको 108 मेगापिक्सल का कैमरा है। और इसमें आपको 67 वाट का फास्ट चार्जर मिलता है। और ये एक 5G phone है, इसमें आपको 7 5G bands मिलते हैं। अब बात करते हैं इसके कॉन्स की। ये फ़ोन थोड़ा सा बल्कि है जो कि है 202 ग्राम्स का। और इसमें आपको वीडियो में आपको फुल HD video आप शूट कर सकते हैं, जो कि एटलीस्ट इसमें आपको 4K 30 FPS तक वीडियो शूट करने का ऑप्शन होना चाहिए था। ये सारे फ़ोन के लिंक्स मैंने डिस्क्रिप्शन में दिए हुए हैं। अगर इसमें से आपको कोई भी परचेस करना है तो वो नीचे दिए हुए लिंक पर क्लिक करके फ़ोन्स को परचेस कर सकता है और मुझे सपोर्ट कर सकता है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को ज़रूर लाइक करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो।